Good morning to all, this is Ritu and welcome to study more knowledge. तो आज हम करने वाले हैं reasoning का एक और topic which is paper cutting and folding. तो ये वाला टॉपिक, इसका टाइप वन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। आज हम इसमें थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस को देखेंगे कि किस और तरह से एग्ज़ाम में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं और पूछे गए भी हैं। तो कल हमने क्या किया था इसमें देख लेते हैं। कल हमने जो किया था इसमें हमने एक शीट को मोड़ दिया था कई भागों में और फिर हमने उसको कटिंग कर दिया था। फिर हमने देखा था उसको खोलकर कि किस तरह की उसकी जो उसमें जो आकृतियाँ बनी हुई हैं वो किस तरह से दिखाई देंगी। लेकिन आज जो हम करने वाले हैं, आज हम देखेंगे एक डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस को। जैसे कि आपको इसमें क्या होगा कि ट्रांसपेरेंट शीट दे दी जाएगी। कल जो हमने पढ़ा था उसमें ट्रांसपेरेंट शीट नहीं थी, मतलब कैसी भी शीट हो सकती थी, ट्रांसपेरेंट भी ले सकते हैं आप या फिर कैसी भी। आ, लेकिन आज जो हम देखने वाले हैं वो हम देखेंगे कि ट्रांसपेरेंट शीट होगी और उस पर अगर हम कोई पैटर्न बना देते हैं दोनों तरफ, तो अगर हम उसको फोल्ड कर देंगे तो वो फिर कैसा दिखेगा। तो पहले क्वेश्चंस के थ्रू ही हम इस चीज़ को समझ लेते हैं कि किस तरह के इसमें क्वेश्चन देखे जाते हैं। तो देखो इस तरह का कुछ आपको मिलेगा एग्ज़ाम में क्वेश्चन देखने को कि मान लो ये आपकी ट्रांसपेरेंट शीट है, इस तरह से कुछ स्क्वायर में ट्रांसपेरेंट शीट है और इसमें क्या है, यहाँ पर कोई लाइन या तो आप ऐसे ही ड्रॉ कर दें या इसकी कोई वैसे ज़रूरत भी नहीं है, इसको आप मान भी सकते हैं ऐसे ही। तो अब इस पर क्या किया जाएगा, ये शीट ट्रांसपेरेंट है, ये ध्यान रखना है आपको। तो इस तरफ तो हमने ये वाली शेप बना दी है, ये ड्रॉ कर दी है हमने, और इस तरफ हमने ये ड्रॉ कर दी है। और ये जो सर्कल हमने ड्रॉ किया है इसमें थोड़ी लाइंस भी बनी हुई हैं। अब आप अगर वैसे खुद भी एक्सपेरिमेंट करके देखें ट्रांसपेरेंट शीट को लेकर, तो क्या होगा कि जब आप इस इस लाइन इस तरह से कोई भी फिगर इस पर ड्रॉ करेंगे और फिर इसको आप फोल्ड कर देंगे। आप कहाँ से फोल्ड करेंगे इसको, यहाँ से फोल्ड कर देंगे बीच से, इस तरह से। तो यहाँ से आप इसे ऐसे फोल्ड कर देंगे। जब आप इसे फोल्ड करेंगे तो कैसा पैटर्न दिखाई देगा ये हमसे पूछा गया है। तो कैसा पैटर्न दिखाई देगा, तो ऑब्वियस सी बात है जब हम इसको फोल्ड कर देंगे, ये वाला जो शेप बना हुआ है सर्कल वाला, ये आ जाएगा किसके अंदर, ये आ जाएगा स्क्वायर के अंदर, क्योंकि जो लोकेशन हम देख रहे हैं अप्रोक्स सेम ही है दोनों तरफ इनकी। तो जब इसको फोल्ड करा जाएगा कुछ इस तरह से, जब इसको फोल्ड करा जाएगा बीच से इस तरह से, तो ये पैटर्न कुछ इस तरह का दिखेगा और पेपर पे कुछ इस तरह का दिखेगा। तो इस तरह की शेप दिखनी चाहिए और इधर हो जाएगा प्लेन, क्योंकि यहाँ तो जगह खाली है। मतलब देखो जो आपको इमेज में यहाँ पर दिखाया जाएगा, यहाँ पर तो जगह बनाई हुई होगी, लेकिन अगर आप शीट को मोड़ेंगे तो शीट सिर्फ इस इतने हिस्से में आपको दिखेगी। तो ये कुछ इस तरह का बन जाएगा। तो इस तरह का जो शेप है वो किस में दिख रहा है आपको, ये दिख रहा है हमें फर्स्ट सॉरी सेकंड ऑप्शन में। देखो फर्स्ट में तो क्योंकि लाइन गायब कर दी है तो इसलिए तो होगा नहीं है, क्योंकि सर्कल में से लाइन गायब कर दी है। अब जो चीज़ हमने ड्रॉ करी है वो सभी इसमें दिखाई देंगी, तो गायब कुछ भी नहीं होगा। और थर्ड ऑप्शन इसलिए नहीं होगा क्योंकि सर्कल में लाइंस नहीं थी, हमने देखा है जो हमारी लाइंस थी वो थी इसमें, सॉरी सर्कल में लाइन थी और स्क्वायर में जो है लाइन नहीं थी। तो क्योंकि इसमें स्क्वायर में लाइन दी हुई है तो इसलिए हमारा गलत हो जाएगा। अब देखो लास्ट वाले में क्या करा है इन्होंने, स्क्वायर ही गायब कर दिया है, तो कोई भी ना तो शेप गायब होगी और ना ही ऐसा होगा कि वो हमें दिखाई नहीं देगी, क्योंकि हम इसे क्या कर रहे हैं, ट्रांसपेरेंट शीट पर जो है फोल्ड कर रहे हैं। तो ट्रांसपेरेंट पर तो जो भी आप बनाते हैं आपने देखा ही होगा कि जो भी आप ड्रॉ करेंगे वो दिखेगा, आप चाहे उल्टी तरफ से देखें या फिर आप सीधी तरफ से देखें, तो उसमें आप किधर से भी देख लें उसको, किधर को भी फोल्ड कर दें, वो आकृति आपको दिखाई ज़रूर देगी। वो हो चाहे साथ में मिक्स हो जाए लेकिन वो दिखाई देगी, तो कुछ गायब नहीं होगा। तो इसलिए बाकी के ऑप्शन हमारे हो जाएंगे गलत, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट। तो इसी तरह से आप बाकी क्वेश्चंस को भी इसमें करते हैं। अब इसमें देखो सेकंड ऑप्शन हो गया करेक्ट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको भी आप इसी मेथड से करेंगे। तो देखो हमें शीट दे दी गई है कुछ इस तरह की। अब इसमें देखो एक तो छोटी सी शेप बना दी है इधर, कुछ इस तरह की बनी हुई है, और एक इससे बड़ी शेप बना दी है इधर। तो अब जब इसे इसे हम फोल्ड करेंगे तो क्या होगा, जो बड़ी वाली शेप है तो हमारे पास जो आकृति बनकर आएगी, जो शेप बनकर आएगी वो इस तरह की बनकर आएगी। जो बड़ी वाली शेप है उसके अंदर ही ये आ जाएगी छोटी वाली शेप। कुछ इस तरह की जो है सिचुएशन हमें देखने को मिलेगी। अब देख लेते हैं ऐसी सिचुएशन कहाँ पर दिख रही है, तो ये है फर्स्ट ऑप्शन में, तो फर्स्ट ही हमारा हो जाएगा करेक्ट आंसर। सेकंड में नहीं होगी क्योंकि बड़ी वाली जो शेप थी वो गायब कर दी है। थर्ड इसलिए नहीं होगा क्योंकि शेडो वाला पार्ट किसी में नहीं दिखाया गया है। और फोर्थ इसलिए नहीं होगा क्योंकि इसमें जो स्मॉल वाली जो लीव दिखाई गई थी, पत्ती टाइप संरचना जो थी, वो गायब कर दी है। तो देखो कितना इजी है इन, इन इसमें सही आंसर तक पहुंचना। थोड़ा सा ही समझदारी के साथ आप आंसर करेंगे तो कोई भी क्वेश्चन इस इससे रिलेटेड गलत नहीं होगा। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है हो जाएगा करेक्ट। अब देखो इस तरह के क्वेश्चंस में आप कंफ्यूज हो सकते हैं। इसमें देखो कैसे दिया हुआ है, इसमें दिया हुआ है हमें ट्रायंगल। ट्रायंगल भी कैसे दिया हुआ है, देखो ट्रायंगल जो है हमें एक ही शेप में दिखा दिया है, मतलब एक ही साइड एक ही डायरेक्शन में दिखा दिया है ट्रायंगल बना हुआ। और देखो स्क्वायर पे ध्यान रखना है, स्क्वायर किस तरह का बना हुआ है। देखो एक तो स्क्वायर बना हुआ है इस तरह का और एक स्क्वायर बना हुआ है कुछ इस तरह का। अब इसको अगर हम मोड़ेंगे तो कैसा बनेगा, देखो इसको हम बना के देख लेते हैं। हम देखो ये वाला जो इधर वाला जो पार्ट है हम इसी पर ड्रॉ करके देख लेते हैं इसको कि कैसे शेप जो है इसकी बनेगी। अगर हम इसको फोल्ड करें, इसको हम फोल्ड करेंगे तो कैसा दिखेगा ये, देखो जो इसका राइट वाला पार्ट है वो इसका लेफ्ट में चला जाएगा। मतलब देखो ट्रायंगल कैसा बनेगा, यहाँ पर ऐसे बनेगा, कुछ कुछ इस तरह का हो जाएगा ये। तो ये बन जाएगा कुछ स्टार जैसा, क्योंकि ये जो है कॉर्नर वाला पार्ट ये हो जाएगा इसका इधर, क्योंकि जब हम इसको पलटेंगे तो इधर वाला पार्ट आ जाएगा लेफ्ट में, मतलब राइट वाला लेफ्ट में आ जाएगा और लेफ्ट वाला राइट में आ जाएगा। अब जो ये लेफ्ट वाला पार्ट था ये आ गया है इसका राइट में। कुछ स्टार जैसी संरचना आपको दिखेगी इसमें। अब देखो ऐसे ही हम नीचे वाले स्क्वायर को ड्रॉ कर लेते हैं। स्क्वायर क्योंकि इसमें सीधा है तो सीधा ऐसे ही बना देंगे, इसमें कोई चेंजेस नहीं होंगे। तो ये कुछ इस तरह का जाएगा, ये कॉर्नर थोड़े निकले हुए हैं इसके, यहाँ पर कुछ इस तरह का जो है बन जाएगा। वैसे इसमें सही से ड्रॉ नहीं हो पा रहा है। तो ऐसा जो शेप है वो किस में दिख रहा है आपको, तो ऐसा शेप दिख रहा है हमें फर्स्ट ऑप्शन में। और बाकी अगर आप एलिमिनेशन के थ्रू भी करना चाहें तो कर सकते हैं। तो देखो एलिमिनेशन के थ्रू कैसे करेंगे, इसमें जो है ट्रायंगल जो है एक ही दिखाया है और ये भी दूसरी तरफ दिखा दिया है। ये जो है हमारा ये दूसरी तरफ बना हुआ है और ये दूसरी तरफ बना दिया है, मतलब इसका जो ये बंद वाला पार्ट है, ये जो इसका जो सिरा है वो इधर दिखा दिया है लेफ़्ट में, जबकि ये राइट में है। तो अगर आप बाकी चीज़ों को देखकर भी समझें तो आप सही आंसर तक पहुंच जाएंगे। तो इसमें तो स्क्वायर दू, दूसरा जो है वो गायब भी कर दिया है, ये तो ऐसे ही नहीं होगा। तो जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
इसमें देखिए क्या है, इसमें जो ये डॉटेड लाइन है इधर दी हुई है लेफ्ट में, जब हम इसको फोल्ड करेंगे या तो हम इधर से फोल्ड कर लें या तो हम इधर से फोल्ड कर लें, किधर से भी फोल्ड कर सकते हैं, एक ही बात है, एक ही तरह की संरचना दिखेगी। लेकिन इन्होंने क्या करा है, इस वाली शीट को इधर की तरफ मोड़ दिया है। इधर की तरफ जब मोड़ेंगे तो कैसी संरचना आएगी, ये जो डॉटेड लाइन है ये आ जाएगी सर्कल के बीच में, सर्कल के बीच में आ जाएगी। तो कैसी संरचना बनेगी इसकी देख लेते हैं। तो कुछ इस तरह की संरचना बनेगी। यहाँ पर ये डॉटेड लाइन आ जाएगी और यहाँ पर हमारा क्या बना हुआ है, सर्कल बना हुआ है कुछ इस तरह से, और सॉरी स्क्वायर बना हुआ था और स्क्वायर के बीच में था सर्कल, कुछ इस तरह का बन जाएगा जो हमारा स्ट्रक्चर होगा। तो ये हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट। फर्स्ट ऑप्शन में ही बिल्कुल ये कंडीशन हमें दिख रही है जो कि हमें क्वेश्चन में दी गई है। फर्स्ट ऑप्शन होगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो देखो इसमें क्या करना है, इसमें देखो ट्रायंगल वाला फिर से आ गया। ट्रायंगल का ध्यान रखना, अगर आपको एक ही दिशा में ट्रायंगल दिए हुए हैं तो इनकी दिशा बदल जाएगी। मतलब कि अब आप खुद सोचें, कोई भी शीट अगर हम या तो हम इधर से इधर को फोल्ड करें, या तो हम लेफ़्ट से राइट में फोल्ड करें, या तो हम राइट से लेफ़्ट में फोल्ड करें, तो होगा क्या, जो ट्रायंगल, एक ट्रायंगल की तो डायरेक्शन वैसी ही रहेगी और एक ट्रायंगल की डायरेक्शन जो है चेंज हो जाएगी। अब जैसे कि ये ट्रायंगल जो है एक ही दिशा में दिखे दिख रहे हैं हमें, तो एक ट्रायंगल जो है इसमें उल्टा हो जाएगा। कैसे, तो जो ये मान लो हम इस शीट को नीचे से ऊपर की तरफ फोल्ड करते हैं तो ट्रायंगल कैसा हो जाएगा, जो नीचे वाला जो होगा ट्रायंगल ये कुछ इस तरह का आ जाएगा। तो देखो अगर आप ऊपर से नीचे वाली शीट फोल्ड करते हैं तो इसमें तो एक तरह से आप वाटर इमेज की कल्पना कर सकते हैं, जो हमने वाटर इमेज पढ़ी थी, जिस तरह से वाटर इमेज में दिखाई देता है वैसे ही ये एक्सचेंज हो जाएगा ट्रायंगल इसमें भी। वाटर इमेज में हमने क्या पढ़ा था, जैसे अगर ट्रायंगल सीधा बना हुआ है तो ये हो जाएगा ऐसे उल्टा। ये बात की जा रही है अगर शीट नीचे से ऊपर को फोल्ड करें। वैसे ही अगर अगर साइड वाला फोल्ड दिया हुआ है ये वाला, तो इसमें ट्रायंगल जो है अगर सीधा है तो ये ऐसे ही रहेगा। लेकिन अगर इसकी शेप ऐसे ऐसे दिखाई हुई है, मान लो ऐसे दिखाई हुई है, तो ये जो है लेफ़्ट का राइट में हो जाएगा और राइट का हो जाएगा लेफ़्ट में, कुछ इस तरह से बन जाएगा। तो इस पर भी कुछ स्टार जैसा ऐसे ड्रॉ हो जाएगा। तो ये ध्यान रखना है, ज़्यादातर ट्रायंगल के क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। तो जो हमारा करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा, अब देखो क्योंकि ट्रायंगल से क्या बन जाएगा हमारा, स्टार जैसी संरचना ये वाली बन जाएगी। सॉरी ये वाली नहीं है, ये तो लेफ़्ट राइट वाली है, क्योंकि इसने शीट को क्या किया है, ऊपर की तरफ फोल्ड किया है, इसमें शीट को ऊपर की तरफ फोल्ड किया है, तो ट्रायंगल ये वाला बनेगा, ये वाली शेप बनेगी। इस तरह की शेप देखो कौन से ऑप्शन में है, इस तरह की शेप सिर्फ हमें थर्ड ऑप्शन में मिल रही है, क्योंकि देखो इसमें तो एक ही ट्रायंगल ऊपर दिखा दिया है। अब ये ऐसा थोड़ी ना है कि हमने ट्रायंगल उठा के ऊपर शीट पे रख दिया है, ऐसा तो नहीं है, क्योंकि लाइनें तो दोनों ही दिखेंगी हमें, क्योंकि ट्रांसपेरेंट शीट है तो दोनों लाइनें दिखेंगी, तो इसलिए थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। और जो बिंदु वाला जो पार्ट है, बिंदु जो है वो आ जाएंगी इसके सर्कल के बीच में आ जाएंगी, तो ये बिल्कुल करेक्ट इमेज होगी हमारे आंसर की। तो थर्ड ऑप्शन इसमें हो जाएगा करेक्ट। तो ये था हमारा आज का वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay connected and keep watching study more knowledge. Thanks for watching.